Hello friends, welcome back to my channel Annu tutorials. तो फ्रेंड्स, ये रिक्वेस्टेड वीडियो है, मुझे कमेंट आया हुआ है जो अभी मैं आपके लिए पढ़ के बता देती हूँ। तो मुझे कमेंट आया है बालवीर किंग ऑफिशियल अकाउंट से और उन्होंने कमेंट में लिखा है, मैम मैं 16 इंच का बाजू बनाती हूँ तो उसमें सलवट आती है और उसमें झोल भी आता है, तो प्लीज आप बताइए। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो इसी टॉपिक पर है कि आप 16 इंच की बाजू की कटिंग सीखेंगे। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं और सीखते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको समझाने के लिए मैंने ये कपड़ा लिया है और इस पर मैं आपके लिए बताऊंगी 16 इंच की baju cutting करने का एकदम सिंपल सा तरीका। तो सबसे पहले तो आपको कपड़े को इस तरीके से फोल्ड करना है। इस तरीके से आपको अपने कपड़े को फोल्ड कर लेना है। उसके बाद आपको ध्यान रखना है कि आप कितने साइज की बाजू निकाल रहे हैं, यानी कि लंबाई तो आपको पता है कि आप 16 इंच की निकाल रहे हैं, लेकिन लंबाई के साथ साथ आपको यहाँ पे चेस्ट का भी नाप लेना बहुत जरूरी है। जितना आपका चेस्ट आता है आप उसके चौथाई भाग के हिसाब से यहाँ पे कपड़े को फोल्ड करेंगे, डबल फोल्ड, यानी कि आपकी दोनों बाजू में वो एक साथ निकलकर कंप्लीट हो जाए। जैसे मान लो आपका चेस्ट 36 इंच है तो आप 36 का चौथाई भाग करेंगे तो 9 इंच आएगा। तो आपको यहाँ पे कपड़े को कितना फोल्ड करना है, 9 इंच। और मार्जिन आपको उसमें एक्स्ट्रा रखना है, आप 1 इंच या फिर आधा इंच या फिर 1.5 इंच आप मार्जिन कितना रखना चाहते हैं ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो देखो, मैं आपके लिए यहाँ पे 36 साइज के हिसाब से ही बता रही हूँ। तो कपड़े को कर लिया है मैंने फोल्ड और यहाँ पे नाप करना है लंबाई का। आपकी बाजू की लंबाई है 16 इंच, तो आपको उसमें आधा इंच ऊपर की साइड में मार्जिन छोड़ना है और साढ़े सोलह इंच का निशान लगाना है। यानी कि ऊपर की साइड में आधा इंच आपने मार्जिन छोड़ दिया है तो आपको कितने इंच का निशान लगाना है, साढ़े सोलह इंच का। और नीचे की साइड में आपको भी मार्जिन का निशान लगाना है। आप जितनी चौड़ी पट्टी आप फोल्ड करना चाहते हैं उसके हिसाब से आप नीचे की साइड में निशान लगा दें। तो ये मैंने 1.5 इंच का निशान लगा दिया है नीचे की साइड में। और ये लंबाई आपकी है ही, तो देखो लंबाई पर आपको इंची टेप को इस तरीके से रखना है और आपको 3 इंच का निशान लगाना है इस तरीके से बिल्कुल सीधा। तो 3 इंच का निशान आपको बिल्कुल सीधा करते हुए लगाना है, कहीं से इसे टेढ़ा मेढ़ा नहीं करना है। तो देखो ये निशान हो गया। और फिर आपको यहाँ पे फिटिंग के हिसाब से निशान लगाना है। जैसे मान लो आप यहाँ पे 36 साइज की निकाल रहे हैं तो आपको निशान 9 इंच का लगाना है, और आप 34 साइज की निकाल रहे हैं तो यहाँ पे निशान आपको साढ़े आठ इंच का लगाना है, और आप 32 साइज की निकाल रहे हैं तो आपको निशान यहाँ पे लगाना है 8 इंच का। तो ये तो आपको ध्यान रखना है कि आपका चेस्ट कितना है और आपको कपड़े को कितना फोल्ड करना है। फिर आपको यहाँ पे मोहरी का निशान लगाना है कि आपकी जितनी मोहरी आती है आप उसका डबल के हिसाब से निशान लगाएंगे। जैसे आपकी मोहरी 10 इंच है तो आपको यहाँ पे निशान लगाना है हाफ करके 5 इंच का, और आपकी मोहरी यहाँ पे आ रही है 11 इंच तो आपको निशान लगाना है साढ़े पाँच इंच का। तो आपकी जितनी भी मोहरी आती है आप उसका हाफ करके यहाँ पर निशान लगा देंगे और इस निशान को आप ऐसे सीधा मिला देंगे इस तरीके से।
इस तरीके से आप इस निशान को सीधा मिला देंगे। तो देखो मैंने यहाँ पे 36 के हिसाब से ये वाला निशान लगाया, लास्ट वाला, तो इसको मैं ऐसे मिला देती हूँ। और यहाँ पे मोहरी का निशान मैं लगा रही हूँ छः इंच का। तो देखो यहाँ पे ये मेरा मोहरी का निशान हो गया। और फिर आपको यहाँ पे क्या करना है कि दो इंच पर इस तरीके से इंची टेप को रखना है, दो या फिर ढाई इंच पर। और यहाँ से आपको इस तरीके से इसकी गोलाई की सेफ देनी है इस तरीके से, और इसे झुकाते हुए इधर की तरफ लाना है और इस वाले निशान से आपको इसे मिलाना है, यानी कि इस तरीके से इसकी सेफ देनी है। अगर आप बिल्कुल ऐसे सीधी सीधी दे देंगे तो आपकी जो बाजू है यहाँ पर उसमें झोल आएगी। तो आपको ये सीधी तरीके से इसकी कटिंग नहीं करनी है, आपको कटिंग इसी तरीके से करनी है जिस तरीके से आप यहाँ पे इसका निशान लगाएंगे। तो देखो मैं यहाँ से भी आपके लिए नाप के बता देती हूँ। देखो यहाँ से आप इसकी नाप करेंगे तो देखो ये नौ इंच आ रहा है। इसी तरीके से आपको यहाँ पे इसका निशान लगाना है और यहाँ पे इस तरीके से इसकी सेफ देनी है। तो इसकी कटिंग करके भी मैं आपके लिए दिखा देती हूँ। तो यहाँ तक का आप सीधा कट करेंगे और यहाँ से आप ऐसे घुमाते हुए आएंगे। अगर आप इसमें यहाँ पर हाफ इंच मार्जिन भी छोड़ेंगे तो भी चलेगा, आपकी बाजू है फिर भी छोटी नहीं पड़ेगी। आप किसी भी साइज की कटिंग इस तरीके से कर सकते हैं। आप यहाँ पर हाफ इंच या एक इंच मार्जिन छोड़ सकते हैं और उसके हिसाब से आप कटिंग कर सकते हैं। आपकी बाजू कभी भी छोटी या फिर बड़ी नहीं पड़ेगी। देखो अब आपको यहाँ से कट करना है एक्स्ट्रा कपड़े को और यहाँ से कट करना है। यहाँ से आपको ये तिरछा निशान लगाना है, ये आपको पता ही होगा। तो देखो इतना कट करने के बाद फिर आपको यहाँ से ऐसे नाप करना है। तो देखो यहाँ पे आपका नौ इंच आ रहा है, आप वहाँ पे निशान लगा दें, ये आपकी फिटिंग का निशान हो जाएगा। आप चाहे तो यहाँ पे कैंची से कट भी लगा सकते हैं। तो ये सिलाई करते समय आपको पता चल जाएगा कि आपकी बाजू की फिटिंग कहाँ पर आएगी, ठीक। और इतना करने के बाद फिर आपको यहाँ पे आर्म होल को डाउन करना है, यानी कि फ्रंट वाले आर्म होल को आपको डाउन करना है। तो देखो आप इसका एक पार्ट लेंगे और जहाँ से आपकी फिटिंग की सिलाई आती है आप वहाँ से इसे गहरा कट करना शुरू करेंगे। और जहाँ पे आपने ये दो या फिर ढाई इंच का निशान लगाया है यहाँ तक इसको इस तरीके से कट करेंगे। तो देखो ये आपको दिख रहा होगा, मैंने यहाँ से यहाँ तक इसको गहरा कट कर दिया है। तो फ्रेंड्स इस तरीके से आपको इसके फ्रंट वाले आर्म होल की कटिंग करनी है। तो आप ऐसे कोई भी साइज की बाजू की कटिंग कर कर कंप्लीट कर सकते हैं और ना ही इसमें कोई झोल आएगी और ना ही इसमें कोई सलवट आएगी।
तो फ्रेंड्स एक बार आप यहाँ से भी चेक कर लें। जैसे मान लो आप यहाँ पे ये वाला, ये जो आर्म होल है इसको आप यहाँ तक ज़्यादा कट कर देते हैं, यानी कि मार्जिन उसमें ज़्यादा छोड़ देते हैं। और जब आप बाजू की सिलाई करते हैं तो आप बाजू को लूज रखते हुए बाजू की सिलाई कर देते हैं, तो इस वजह से यहाँ पे इसमें झोल या फिर हल्की हल्की रिंकल्स वगैरह आ जाती हैं। तो ये आपको ध्यान रखना है। और जैसे आप यहाँ पर नाप करेंगे तो आप अपने हाथ का नाप ले लें यहाँ से कि आपकी जो मोहरी है यहाँ से कितनी आ रही है, और उसके हिसाब से आप सभी जगह पे निशान लगा दें। अगर आपसे बाजू सही से कटिंग नहीं हो रही है, सही से सिलाई नहीं हो रही है, तो आप सभी जगह से अपने हाथ का नाप ले सकते हैं। देखो यहाँ से ले सकते हैं, यहाँ से, यहाँ से, आप जहाँ तक की बाजू बना रहे हैं उसके हिसाब से आप नाप ले सकते हैं। और नाप लेकर आप उसका हाफ हाफ करके निशान लगाकर फिर आप यहाँ पर सिलाई लगा लें, तो आपकी बाजू है जो एकदम परफेक्ट बनेगी और उसमें कोई भी कमी नहीं आएगी। तो फ्रेंड्स मैं आशा करती हूँ कि आपको मेरी baju ki cutting है वो 100% समझ में आ गई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो आप वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thank you.